सबसे पहले तो आप सबी जो है जल से जल लाइब जूड़ जाएए आपको बताना चाहूंगा इस समय जमो कश्मीर की क्या सुर्देहाल है इस समय बहुत बड़ी अपडेट जो है आने आपके सामने लेके आए हैं इस समय जो जमो कश्मीर में एक अपडेट थी कोविड-19 को लेकर की कुरोना कर्फियू जिस तरीके से एकस्टेंड किया गया था 17 मेई की सुबह 7 बजे तक जिस परकार से जमो कश्मीर की सरकार ने इसको नाफिज किया था लेकिन इस समय की जो अपडेट है उसको लेके हम एक बार आपके सामने फिरसे हाजर है जमो कश्मीर सरकार ने लॉकडाउन को एक बार फिरसे लॉक्डाउन की बात करें korona कर्फियू को एक बार फिरसे extend कर दिया गया है इसकी डेट मैपको बताना चाहूंगा 24 मेई 7 बजे सुबा तक जो यानि कि 100 बार तक जो है इसको एक्स्टेंट कर दिया गया है इस समय जो है परशासन ने एक बैठक के बाद उसका एक कड़ा फैसला जो है जो है जब कुश्मिर सरकार ने लिया है हाला कि जो है सुबा से ही खबरे आ रही थी कि एक बैठक के बाद जो है ये 24 तक जो है फैसला जो है ये करोना कर्फ्यू अपडेट आ रही है आपको एक बार फिर से मैं बता दूँ इस समय की ब्रेकिंग नियूज यानि की बड़ी खावर जो मैं आपको बताना चाहता हूं 24 मेई सुबा साथ बज़े तक यानि की सौंबार सुबा साथ बज़े तक करोना कर्फ्यू का एक बार फिर से जमो कश्मीर सरकार ने इलान कर दिया है इसमें बड़ी बात यह आपको बता दूँ कि अपनी जान से हाथ यानि की 63 लोग जो है आज आपनी जान से हाथ दो बैठे को इन नाइटिन की वज़ा से कितना मतलब मैं आपको बताना चाहूंगा लगभग जो है 3600 के प्लस के ओपर के आज के जो पाजिट्व के सामने आए हैं जमो कश्मीर में यह आखड़ा दिन बदिन जो है आज जो है मैंसे जैसे मैंने बता रहा हूं 63 केसे जो है ड़ेट्स के ने देखे उसके यह लगा कि रामबान प्रशासन जो है रामबान डिश्टिक अड्मिस्टेशन जो है उन्होंने आज होस्ट होस्ट वैक्शनेशन ड्राइव की वही मैं आपको बताना चाहूंगा जिला डोडा की बात करें तो वहां भी समय डिस्टिक डोडा में भी होस् यह यह भी एक जो है हमारी सजेशन है कि जिला डोडा में भी इसको जो है शुरू किया जाए ताकि जो लोग अभी सब्सक्राइब वाक्शनेशन के लिए रह चुके हैं उनको जल से जल वेक्शनेशन जो है वेक्शनेट किया फूस्ट तो होस्ट आपके यह नहीं कि जिस से विजुल में आपने मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा रामबन डिस्टिक की एक तारीफ करनी पड़ेगी कि जिस तरीके से रामबन जो है वहां से जो है तश्वीरे आ रही हैं बहुत ही अच्छा स्टैप जो है गोवर्मेंट का यह सामें देखने को मिल रहा हूँ एक बार मैं फिर से बता दूँ जम्मो कश्मीर का जो सबसे बड़ा अपडेट इस समय का है सबसे बड़ा अपडेट लागडाउन यानि की करोना कर्फिव को एक बार फिर से एक्सटैंड कर दिया गया है जम्मो कश्मीर के 20 के 20 डिस्टिक में जहां जम्मो कश्मीर के 20 से 20 डिस्टिक में लाग्टाउन को यानि करोना कर्फियों को एक्सटेंड कर दिया गया है जो बीस मेई सुबा साथ बजे तक सौंबार को बदरवा के जो सूर्टेहाल है बदरवा में लगतार आए दिन जो है केसे दिन बर दिन सामने आ रहे हैं कोवीड-19 के पॉजिटिव केसे तो नियरे टींपस्टिव के घड़ा जाएं लगतार ऱुकस्टिंग लगतार ह्वीड को तेस्टिंग आपक्bol नियुक्री तेस्ट्व हैं कोवीड-वेशी सब्सक्राव नियुकर कोनों से पूस्टीम जो जल नहीं त्रीट करके ठीक होगी शायद कि उनको वहाँ भी कुछ हुश सामने आई हैं और मैं आपको बता दूँ समय कि जो मैं हमारी भी आप से रिक्वेस्ट है कि आप जो है ज्यादा से ज्यादा अपने फैमिली में ही रहें अपने घर में ही रहें सैनिटाइजर साथ रखिए जब बाहर कहीं निकलते हैं ज्यादा बाहर निकलने की कोई अशक्ता नहीं है लेकिन अगर आप कहीं निकल भी रहे तो आप सैनिटाइज अपने आपको करें जब आता वापिस आते हैं अपना मास्क का इस्तमाल कीजिए अपना मास्क ज़़ादा से ज़़ादा क्यूंकि इस ज़़ादा बज़त जो है इनसान जब से कोवीड 19 की आए है तो आपको पताए 120 का पालन करना बहुत ही अवश्य है बाकी की अपडेट के लिए बने रहे हैं जेके टाइमस के साथ हमें दीजे जाज़त नमस्कार